जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ तारा, जय जय माँ तारा। दर्शकों, कामाख्या तारा तंत्र टोना टोटका में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं कुंडलिनी जागरण के बारे में। जो सात चक्र हैं उनको जागृत करने के बारे में आज बता रहा हूँ। और आप लोग ये बिना खर्चे का है और मेहनत का है और आस्था और विश्वास का है। अगर आपने ये अपने ज़िंदगी में अगर आप उतार लिए तो इस आपका जीवन ही सफल हो जाएगा। और कुंडलिनी शक्ति कैसे करेंगे जागृत, इस तरह कुंडलिनी शक्ति जाग जगा कर आप भी कर सकते हैं चमत्कार। आत्मशक्ति आपको बन जाए, बढ़ जाएगा। दूसरे को आपकी बात जो बात करेंगे, आपकी बात आप जिह्वा पे आपको लगेगा सरस्वती विराजमान हो गए हैं। तो कुंडली जागरण करने के बारे में बताने से पहले आपको मैं एक बात बता देता हूँ, क्योंकि अगर मेरा वीडियो अच्छा, मेरा प्रोग्राम अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कीजिए, आई बेल को दबाइए और आप स्किप करके ना देखें। बहुत आदमी क्या करते हैं, वीडियो को देख लेते हैं, लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए भूल जाते हैं। तो भैया ऐसा मत करो, ताकि आप जब वो कुछ नहीं, आपसे तो हम कुछ ले नहीं रहे हैं और आप लोग का मैं सेवा कर रहा हूँ, देने वाला तो हमको यूट्यूब चैनल वाले हमको दे रहे हैं, तो इसलिए आप देख ही रहे हैं और उसमें सब्सक्राइब आप नहीं कर रहे हैं, जिसमें ऐसे 80% दर्शक हैं जो कि सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सिर्फ वीडियो देखे हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ना लाइक किए हैं। तो इसलिए आप जो हैं, आप वीडियो के देखिए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मैं Acharya Aekdev शरण आपको मैं कुंडलिनी जागरण कैसे किया जाता है, उसका मंत्र, सातों चक्र का क्या मन बीज मंत्र है, उसके मैं बारे में बताने जा रहा हूँ और आप लोग ध्यानपूर्वक सुनें।
मूलाधार चक्र, यह शरीर का पहला चक्र है। गुदा और लिंग के बीच में चार पंखुड़ियों वाला यह आधार चक्र है। 99.99% लोगों की चेतना इसी चक्र पर अटकी रहती है और वे इसी चक्र में रहकर परलोक सुधार जाते हैं। जिनके जीवन में भोग और संभोग और निद्रा प्रधानता है, उसकी ऊर्जा इसी चक्र के आसपास एकत्रित रहती है। अब हम बात करते हैं दूसरी चक्र, उसका जो मंत्र है, पहला अब जो है चक्र जो है उसके बारे में बता देता हूँ। पहला चक्र जो है उसका मंत्र है, बीज मंत्र है लम लम लम। आपको जो ध्यान करना है तो ऐसे ध्यान करना है, जैसे कि मूलाधार चक्र, चक्र को ऐसे खींचना है। जब लम बोलिएगा तो ऐसे खींचिए, ऐसे खींचिए तो पूरा शरीर का नस जो है ना ये हो जाएगा। और इसको अब बैठे ये कहीं पे पालथी मार के भी तो भी आप ऐसे से आप ऐसे से अपने गुदा को ऐसे से सांस से खींचिए, ये सांस से खींचा जाता है। और यहाँ का देवता जो है वो इन्द्र देवता हैं। और ये चक्र जगाने की विधि मैं बता रहा हूँ। मनुष्य तब तक पशुवत है जब तक कि वह इस चक्र में जी रहा है। इसीलिए भोग, निंद्रा और संभोग पर संयम रखते हुए इस चक्र पर लगातार ध्यान लगाने से यह चक्र जागृत होने लगता है। इसको जागृत करने का दूसरा नियम यम है और नियम का पालन करते हुए साक्षी भाव से मैं रहना। प्रभाव इस चक्र के जागृत होने पर व्यक्ति के भीतर वीरता, निर्भीकता और आनंद का भाव जागृत हो जाता है। सिद्धियां प्राप्त करने, करने के लिए वीरता, निर्भीकता और जागरूकता का होना जरूरी है। स्वस्थ अच्छा होने लगेगा, आपके शरीर में अलग से दिव्य चमक आ जाएगी, आपकी बात करने की शैली अलग हो जाएगा, हर तरह से आपका परिवर्तन हो जाएगा। आपकी सोच और आपके मेंटली बात जो है उसमें फर्क पड़ जाएगा। हर तरफ से आपका जो है ना ये लाइफ में आपको परिवर्तन हो जाएगा। अब इसी अब दूसरी चक्र जो है वो स्वाधिष्ठान चक्र है, जो यह वह चक्र है जो लिंग और मूल से चार उंगल ऊपर स्थित है, जिसकी छह पोखरियां हैं। इस चक्र तक भी हजारों में से कोई एक व्यक्ति ही पहुंच पाता है। अगर आपकी ऊर्जा इस चक्र पर ही एकत्रित है तो आपके जीवन में आमोद प्रमोद, मनोरंजन, घूमना फिरना और मौज मस्ती करने की प्रधानता रहेगी। यह बात करते हुए ही आपका जीवन कब व्यतीत हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा। और मंत्र जो है वम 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 वम। यहाँ का देवता जो है वो भगवान श्री हरि विष्णु हैं। और चक्र जगाने की विधि बता रहा हूँ। मूलाधार चक्र जागृत होने के पश्चात हमारी पशु वृत्ता कम हो जाती है, अतः निरंतर प्रयास करें करेंगे। सभी मूलाधार चक्र के नियमों का पालन करें। हम साक्षी भाव से से आगे दृष्टा भाव में देखते ही नहीं रहें, बल्कि प्रयत्न करते हुए योगासनों में को भी नियम पूर्वक करते रहें। बहुत ही जल्दी इस चक्र को भी जागृत किया जा सकता है। धैर्य पूर्वक करते रहें, किसी भी परिस्थिति में अधैर्य होना नहीं चाहिए। स्वयं को इस चक्र में स्थित हो जाने तक पूरी तन्मयता से प्राप्त करते रहें। अब हम बात करते हैं मणिपुर चक्र। यह चक्र ठीक नाभि के केंद्र में स्थित होता है। यह संसार में सैकड़ों लोगों में से कोई एक व्यक्ति ही इस चक्र तक पहुंच पाता है, अर्थात जागृत पर जागृत कर पाता है। इसमें तपे हुए सोने के रंग सा पीला दस दलों वाले कमल का फूल का ध्यान किया जाता है। इस चक्र को सिद्ध करने या जगाने के लिए विगत दोनों चक्रों में पूर्णतः अस्तित्व होना अत्यंत आवश्यक होता है। यहाँ इस चक्र का जो बीज मंत्र है वो राम है। राम आप एक बार खाली इस मंत्र को इस तरह से बोल के देखिए, आपको तीन बार बोल, सिर्फ तीन बार मैं बोलता हूँ, आप बोल के देखिए, आपके इसके अंदर ऐसा वाइब्रेशन है क्योंकि खुद आप तुरंत करोगे तुरंत आपको पता चलेगा। नहीं तो मेरे साथ में ही आप बोलिए, मैं सात चक्र है तो सात बार ये मंत्र को मैं बोल रहा हूँ। राम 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 राम। मूलाधार चक्र से ये खींचिए, ऊपर तक लेके जाइए, ऐसे आप बोल रहा है राम। आपकी नाभि जो है वो आपकी जो पेट है ना पूरा ऐसे चपक जाए, पेट जो है ना पूरा चपक जाए और इस तरह से। लेकिन आपका आसन जो भी रहेगा, आप पालथी मार के बैठेंगे, कमर सीधी करके बैठेंगे, ऐसे ऐसे करके नहीं बैठने, सीधे ऐसे सीधा होकर के खड़ा आपको बैठना है, सीधा बैठना है। और यहाँ का देवता जो है भगवान रुद्र हैं, यहाँ का देवता जो है भगवान रुद्र है। अब चक्र जगाने की, यहाँ का चक्र जगाने की विधि मैं बता दूं। मूलाधार चक्र जागृत होने पर पशु वृत्ति समाप्त हो जाती है। स्वाधिष्ठान चक्र जागृत होने पर कर्तव्य बोध होता है, किंतु फिर भी अर्थात स्वार्थ का भाव सुपुक्त रूप से रहता ही है। इस चक्र को कर्ता भाव में स्थित रहकर ही पूरा किया जा सकता है, क्योंकि यह भाव चक्र है जहां मैं हमें कर्तव्य पथ पर आगे चलने के लिए स्वयं प्रयत्न करना होता है। जो भी विचार चक्र जागृत करने की स्थिति में आते हैं वे हमारे लिए मार्ग भी प्रस्त करते हैं, क्योंकि इस चक्र के जागृत होने पर हम काम, क्रोध, लोभ, मोह विलग होने लगते हैं। अतः साधक को यह चक्र बहुत ही प्रयत्न पूर्वक जागृत करना चाहिए।
अब हम बात करेंगे चौथी चक्र, जो अनाहत चक्र है। यह शरीर का चौथा चक्र है। इसे हृदय के पास बारह कमल के फूल आप देखे होंगे, कमल फूल के जो पुखरियां होते हैं उसमें बारह फूल में पुखरियां जो होते हैं ना, वो पुखरियां दे बारह पुखरियां रहते हैं। उस तरह से नीले नीले कमल का जो आप फूल देखें, नीले कमल होते हैं, पिंक कलर होते हैं, सफ़ेद होते हैं, तो नीले कलर के जो है कमल के समान आप वहाँ पे ध्यान करेंगे और कमल दल के रूप में ध्यान किया जाता है। प्रभाव, अगर आपकी ऊर्जा इस चक्र पर है तो आप उदारता के साथ सारे कार्य करते हैं, किसी भी किसी से भी द्वेष नहीं रखते, कवित्व शक्ति जग जाती है। और अब यहाँ का जो मंत्र है यम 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 यम। यहाँ का देवता कोई भी नहीं है, यहाँ का देवता कोई भी नहीं है। चक्र जागने की विधि, साधक की ऊर्जा पृथ्वी, जल एवं अग्नि से ऊपर उठकर वायु अवस्था में पहुंच जाती है। सारे आवेगों पर नियंत्रण रखकर सतत दृढ़ता पूर्वक अनाहत चक्र पर ध्यान में केंद्रित करते रहने से यह चक्र जागृत हो जाता है। कहते हैं तो यह भी है कि भी है कि इस चक्र को पूर्ण रूप से जागृत कर लेने पर साधक कहीं भी आ जा सकता है। इस इस प्रकार इस चक्र पर पहुंचकर साधक का मन तथा शरीर पर नियंत्रण होने लगता है। उसे कोई भी किसी भी परिस्थिति में घृणता से विचलित नहीं कर पाती है। हमारा विचार तथा कार्य तामसिक से सात्विक होने लगता है। किसी भी व्यक्ति के प्रति तिरस्कार भाव, द्वेष भाव सब समाप्त होने लगता है। जगत कल्याण की भावना मन में बहने लगती है। एक दूसरे में परमात्मा का रूप देखने लगता है। और अब हम बात करेंगे पांचवी चक्र का।
पांचवी चक्र जो है वो विशुद्धि चक्र है। पांचवा चक्र जो है वो विशुद्धि चक्र है। यह शरीर का पांचवा चक्र है। ग्रीवा अर्थात गले के पास, गले के पास पुखड़ियां वाला शरीर को पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाने का ढोतक इस चक्र तक लाखों लोगों में से किसी एक की चेतना शक्ति पहुंच पाती है। हजारों बिरला में से कोई एक होगा जो कि यहाँ पर पहुंच पाता होगा। प्रभाव प्रभाव अगर आपकी ऊर्जा इस चक्र पर है तो आप अच्छे नेतृत्व नेतृत्वकर्ता, विचारक, वैज्ञानिक तथा विद्वान अपने प्रखर बुद्धि और चेतना शक्ति के बल पर पर संभव कर सकते हैं। साधक महाज्ञानी तथा शांत चित्त हो जाते हैं। ये जो जो चक्र पे है, अगर इस पे चाहे वो आदमी पढ़ा हो, लिखा हो, नहीं हो, नहीं भी पढ़ा लिखा हो, अगर वो आदमी इस चक्र का ध्यान साधना किया होगा तो उसका बात से ही आपको पता चल जाएगा। वो नाप तौल के बात करेंगे। और मंत्र है यहाँ पे हम, ये बीज मंत्र है, हम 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 हम। यहाँ का देवता कोई नहीं है। अब चक्र जगाने की विधि साधक की परम चेतना अवस्था का नाम विशुद्धि अवस्था है और जैसा कि इसका नाम भी विशुद्धि चक्र है तो साधक को निरंतर सात्विक आहार विहार विचार मनन करते रहना चाहिए। सोलह धुंधले रंग के कमल दल पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। शून्य चक्र शून्य चक, चुक की स्थिति में में रहना होता है। बहुत ही प्रयत्न करना पड़ता है। इस चक्र पे अस्तित्व रहने के लिए प्रभाव इस प्रकार के जागृत हो जाते हैं, पर साधक के लिए जीवन मूल्य मात्र अपना तथा विश्व कल्याण ही रह जाता है। मन से पूर्ण मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। ऐसा व्यक्ति ऐसे कार्य करता है जैसे कि कोई देवता हमारे सभी पथ प्रदर्शक इसी अवस्था में पहुंच पहुंच हमारे लिए कुछ कर गए। आज की स्वार्थी वृत्ति के लोगों जैसे उनकी चेतना नहीं थी।
अब अब बात करते हैं छठ छठे चक्र का। इस चक्र को जगाने के, जिसको आज्ञा चक्र कहते हैं, इस चक्र को जगाने के पश्चात साधक के लिए इस संसार में कुछ विशेष नहीं रह जाता। विशुद्धि चक्र पर करोड़ों लोगों में से कोई एक साधक ही प्रयत्न पूर्वक पहुंच पाता है और इसका बीज मंत्र है ओम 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 ओम। देवता कोई भी नहीं है। चक्र जगाने की विधि इस अवस्था में पहुंचने के लिए साधक को निरंतर पूर्वक अपने भ्रुकुटी के मध्य में दो श्वेत दलों वाले कमल दल का ध्यान किया जाता है। इसके लिए प्रयत्न की चरम पर जाना होता है, किंतु संभव कुछ भी नहीं अगर श्रद्धा और विश्वास पूर्वज मन ईश्वर की प्राप्ति कर दिया जाए। प्रभाव इस प्रकार इस चक्र को जगाने वाले साधक की वो सारे फल प्राप्त होते हैं जो कि बाकी पांचों चक्र के साधक को प्राप्त होता है। साधक निर्बीज अवस्था का अनुभव करता है तथा निरंतर अदृश्य और असीम आनंद का अनुभव करता है। अब सातवां चक्र के बारे में आपको बताते हैं। यह सातवां चक्र है। यह परमात्मा को, यह परमेश्वर को, परमात्मा को प्राप्त करने की स्थिति है। इस चक्र को पूर्ण रूप से जागृत करने के लिए, करने के पश्चात आत्मा को परम शांति की स्थिति प्राप्त होती है। इसका कोई बीज मंत्र नहीं है। देवता को, देवता भी कोई नहीं है। ये ये स्वयं अपने आप में संपूर्ण है। चक्र जगाने की विधि इस अलौकिक एवं असीम आनंद की स्थिति में पहुंचने के लिए साधक अपने परम ब्रह्म में प्रकाशमय सहस्त्र दल कमल का ध्यान ठीक आज्ञा चक्र के पश्चात ही प्रारंभ कर सकते हैं। प्रभाव इस अवस्था में पहुंचे साधक को परम ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है, अर्थात मुक्ति मिल जाती है। और जो सात चक्र कर का साधक है, जो सातों चक्र पे ध्यान पूर्वक अपना श्रद्धा और विश्वास नियम से जो करता है, तो वो अपने आप में प्रभु सोचिए उसके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। मतलब उनकी अंश जो है ना देवतुल्य माना जाता है। और लेकिन थोड़े थोड़े आदमी कुछ कर लेते हैं तो बोलते हैं हम बहुत कुछ कर लेते हैं, लेकिन उसके अंदर जो है ये साधना जो करते हैं उसमें दिखता है। जरूरी नहीं है इसमें दाढ़ी बाल साधु ये बनना, आपको सिर्फ ये साधना करते टाइम में देखिए साधु संत या कोई भी जो पहनते हैं वो कप इसलिए धोती पहना जाता है, बोला जाता है, ताकि आपको साधना करते टाइम में वो ढीला ढाला कपड़ा रहना जरूरी है, ताकि आप टाइट कपड़ा पहन के साधना नहीं कर सकते हैं। उसके लिए पहले आपको बहुत ये नहीं है एक ही बार आप गए करना शुरू कर दिए, धीरे धीरे होता है। पहले एक चक्र पे आप कीजिए, पाँच मिनट कीजिए, ध्यान कीजिए, ऐसे ऐसे धीरे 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 आप अपने घड़ी पे देख करके आप ध्यान कीजिए, या ऐसा कीजिए तीन तीन मिनट का ध्यान कीजिए। हर मोबाइल में या कहीं पे आप अलार्म लगा लीजिए तीन तीन मिनट पे, तो जैसे एक एक बार बज जाएगा तो वो वहाँ पे आप छोड़ दीजिए। इसमें माला की जरूरत ही नहीं है, बिना खर्चे के है, इसमें कोई खर्चा नहीं है, सिर्फ आपको ध्यान लगाना है। आपके ही शरीर में सारे देवी देवता का स्थान है, सारे रोग की भी स्थान है, तो सारे रोग के इलाज का भी स्थान आपके शरीर में ही है। चलिए इसी पर आ, अगर आपको मेरा भी ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा तो आप अपने मित्रों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और कुछ अगर हमारे वीडियो में कुछ प्रॉब्लम होगा या दिक्कत हो, कहीं पे हम गलत किए होंगे तो आप मुझे मार्गदर्शन करें, तो हम आगे के वीडियो में हम सुधार करेंगे। अगर कुछ कहीं पे हमारे बात में बोलने में या कहीं पे भी आपको अगर कोई मिस्टेक दिखता हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, तो मैं उस चीज़ को सुधार करूँगा।
और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये ना भूलिएगा। इसी के साथ जय जय माँ कामाख्या, जय जय माँ तारा, जय जय माँ तारा, जय श्री।